हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल learn technical में और फिर से लेके आया हूँ नई जॉब की इंफॉर्मेशन। रिक्रूटमेंट आ रही है दोस्तों अमेज़न की तरफ से, थंबनेल में आपने देख लिया होगा। रिक्रूटमेंट दोस्तों जो है वो आईटी सपोर्ट इंजीनियर और सेल्स एग्जीक्यूटिव की पोस्ट के लिए है। दोनों ही रिक्रूटमेंट में जो है आ, किसी तरह की फ़ीस आपको पे नहीं करनी है और अमेज़ोन के लिए जब भी आप अप्लाई करते हैं उनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर करिए तो आपको कभी भी किसी भी तरह की फ़ीस देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन अगर आप किसी थर्ड पार्टी सोर्स का इस्तेमाल करते हैं तो वहाँ पे जो है आपको जो है वो फ्रॉड का शिकार हो सकते हैं आप, आपसे कॉल हो सकती है, आपको कॉल आ सकती है ऐसी जिसमें आपसे पैसों की डिमांड करी जा सकती है। तो अच्छा ये है कि अगर आप अमेज़ोन के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो उनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर ही करें। और यहाँ पे दोस्तों जो है वो दो रिक्रूटमेंट आईटी सपोर्ट इंजीनियर और सेल्स एग्जीक्यूटिव की। यहाँ पे दोस्तों ग्रेजुएट अप्लाई जो है वो कर सकते हैं। अगर बात करें आईटी सपोर्ट के लिए बीई बीटेक वाले, कंप्यूटर आईटी वाले अप्लाई कर सकते हैं। अगर बात करें सेल्स एग्जीक्यूटिव के लिए कोई भी ग्रेजुएट इसमें आवेदन कर सकता है। एक्सपीरियंस के लिए भी यहाँ पे रिक्रूटमेंट है और अगर जिन लोगों के पास एक्सपीरियंस बिल्कुल नहीं है, फ्रेशर हैं, उनके लिए भी यहाँ पे रिक्रूटमेंट है। तो डिटेल में हम लोग बात करेंगे इसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की। उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो सब्सक्राइब कर लीजिए। हमारी वेबसाइट पर जो है आप विजिट कर सकते हैं ज़्यादा Job Update के लिए और उसके अलावा हमें टेलीग्राम चैनल पर भी आप जो है वो फॉलो कर सकते हैं ताकि बहुत सारी जो Job Update निकलती रहती है उसकी जानकारी जो है वो आप तक टाइम पर पहुंच जाए। तो एक एक करके हम लोग बात करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं Fresher's के लिए आईटी सपोर्ट इंजीनियर की रिक्रूटमेंट है। बीई बीटेक वाले अप्लाई कर सकते हैं, कंप्यूटर साइंस आईटी से रिलेटेड अप्लाई कर सकते हैं। अभी कुछ लोग पूछेंगे सर डिप्लोमा वाले अप्लाई कर सकते हैं, तो बिल्कुल कर सकते हैं। जब आप अप्लाई करने जाएंगे तो वहाँ पे डिप्लोमा वाले कर सकते हैं, क्योंकि इनका जो एप्लीकेशन फॉर्म होता है वो सेम ही होता है। आपके पास कोई भी क्वालिफिकेशन है आप वहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन अगर यहाँ पे बैचलर डिग्री लिखा है उन्होंने कंप्यूटर साइंस में, आईटी में, तो बैचलर डिग्री वाले ही अप्लाई कर सकते हैं। बीई बीटेक वाले अप्लाई कर सकते हैं, बीसीए वाले अप्लाई कर सकते हैं, आईटी से संबंधित आपने कुछ करा हुआ अप्लाई कर सकते हैं। इवन अगर आपके पास मास्टर डिग्री है कंप्यूटर में आप अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन कंप्यूटर और आईटी के अलावा कोई भी अप्लाई नहीं कर सकता है। यहाँ पे दोस्तों जो है अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको इस लिंक पे आना होगा। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया है वेबसाइट का, वहाँ पे जाके आप दोबारा से रीड कर सकते हैं सारी जानकारी और फिर आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों जो है किसी भी तरह की एज का क्राइटेरिया नहीं रखा गया है, ना ही नंबर ऑफ वैकेंसीज बताई गई, ना ही सैलरी बताई गई है। यहाँ पे उन्होंने क्वालिफिकेशन बताई है और यहाँ पे एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है। फ्रेशर अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन अगर आपके पास किसी तरह का एक्सपीरियंस है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। अभी यहाँ पे सिलेक्शन होने के चांसेस उनके ज़्यादा है जिनके एक तो उनके पास एक्सपीरियंस जो है, है अगर आईटी से, कंप्यूटर साइंस से रिलेटेड या उनका एकेडमिक स्कोर जो है वो अच्छा है, उनको चांसेस मिल सकते हैं। यहाँ पे आपके रिटर्न वर्बल कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छे होने चाहिए, उनको चांस जो है वो मिल सकता है। बाकी अगर आपके जो है एकेडमिक कैरियर में आपने मार्क्स ठीक लिए हुए हैं तो भी आपका जो है वो चांस यहाँ पे बन सकता है। इसका मतलब ये नहीं है कि बाकी लोग अप्लाई नहीं करें। अगर बिना फीस के आवेदन हो रहा है तो ऐसी अपॉर्चुनिटी के लिए ज़रूर अप्लाई करिएगा। और यहाँ पे दोस्तों जो है नेक्स्ट जॉब जो है वो है सेल्स एग्जीक्यूटिव की, जिसमें एक साल का मिनिमम एक्सपीरियंस मांगा गया है। और यहाँ पे अगर आपने कॉलेज डिग्री ले रखी है, किसी भी स्ट्रीम में आप ग्रेजुएट हैं, उसके अलावा जो है माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस की आपको जो है वो जानकारी है, और स्पेशली जो है अगर आपके पास जो है वो एक्सपीरियंस है सेल्स का, ब्रांड्स का, सप्लाई चेन से रिलेटेड आपके पास एक्सपीरियंस है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों जो है एक साल का एक्सपीरियंस अगर आपके पास है सेल्स का तो आप ज़रूर आवेदन कीजिएगा, आपके लिए बढ़िया अपॉर्चुनिटी हो सकती है। यहाँ पे जॉब लोकेशन आपकी कर्नाटका स्टेट में रहेगी, हो सकता है बेंगलोर में रहे। उसके अलावा दोस्तों जो है वो अगर बात करें आईटी सपोर्ट के लिए आपकी लोकेशन जो है वो हैदराबाद में रह सकती है। अप्लाई करने के लिए दोनों का ही जो है वो फॉर्मेट सेम है। Apply Online यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद वेबसाइट आपको जो है वो नए पेज पे ले जाएगी। यहाँ पे यहाँ पे आने के बाद आपसे ईमेल मांगा जाएगा और यहाँ पे जो है अगर आप न्यू हैं Amazon Jobs पे तो आपको क्रिएट अकाउंट नीचे क्रिएट अकाउंट पे क्लिक करना है। जैसे आप क्रिएट अकाउंट पे क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे जो है आपको वेबसाइट फिर से दोबारा नए पेज पे ले जाएगी। यहाँ पे आपसे जो है वो अकाउंट बनाने को बोला जाएगा। अकाउंट बनाना बहुत आसान है, सिर्फ एक चीज़ का आपको ख्याल रखना है कि आपका पासवर्ड जो है वो स्ट्रॉन्ग होना चाहिए। और ना सिर्फ अमेज़ोन का, आपका जीमेल का कोई भी पासवर्ड है आपके पास उसको हमेशा स्ट्रॉन्ग बनाता है। स्पेशल करैक्टर इन्वॉल्व कीजिए, उसके अलावा आप न्यूमेरिकल नंबर लगाइए, कैपिटल लेटर, स्मॉल लेटर, इन सब का कॉम्बिनेशन बिठाइए तो आपका पासवर्ड स्ट्रॉन्ग हो जाता है और ये जो है वो ले लेता है। तो यहाँ पे ईमेल और जो है वो पासवर्ड लगाने हैं दो, उसके बाद क्रिएट कर देना। उसके बाद फॉर्म खुल जाएगा, अप्लाई कीजिए और अगर आपकी सिलेक्शन होती है तो उनकी तरफ से आपको ईमेल के थ्रू बुला लिया जाएगा ऑनलाइन इंटरव्यू के लिए। अगर आपकी सिलेक्शन नहीं होती है तो किसी भी तरह की जानकारी अमेज़ोन की तरफ से आपको नहीं दी जाएगी, ये चीज़ ध्यान में रखिएगा। तो ये सारी चीज़ें दोस्तों लिखी गई हैं, अगर आप एलिजिबल हैं तो अप्लाई कर सकते हैं। तो यही था दोस्तों आज की इस वीडियो में। Thank you very much इस वीडियो को जो है वो लास्ट तक देखने के लिए, और आशा करता हूँ कि आपको जो है वीडियो पसंद आई होगी, अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, फॉलो कर लीजिए हमें जो है आप टेलीग्राम पे, ताकि आने वाली Job Update जिसके ऊपर वीडियो ना बने उसकी जानकारी आपको मिल जाए। तो मिलते हैं ऐसी किसी नई Job Update के साथ, तब तक आप अपना ख्याल रखिए।